दोस्तों, जब रेगिस्तान की तपती धोप में कोई जीव नहीं घुमता है, तब रेगिस्तान का सबसे आकरामक और सातिर सिकारी अपने सिकार करने के लिए बाहर निकलता है। हम बात कर रहे हैं साइड विंडर स्नैक की। ये सिकार इनना सिर्फ अपने आकरामक रवाईये के लिए जाने जाते हैं बलकि अपने बेहतरीन सिकार के तरीकों के लिए भी थेमस हैं या साप बहुत ही जहरीला होता है और इसकी रफतार 29 किलो मिटर पर हावर की होती है या अपने सिकार का पीछा नहीं करता है बलकि इसका सिकार खुद इसके पास अपने आप चला आता है पहले एक चुहे को टार्गेट करता है और अपने पूरे सरीर को रेत में छिपा लेता है और सिर अपने आखों को ही बाहर रखता है इनकी आखे इतनी छोटी होती हैं कि इनको कोई पहचान नहीं पाता है जैसे ही रेगिस्तानी चूहा इस सांप के करीब आता है या सांप तुरंती उस पर हमला कर देता है और बेचारी चूहे को भागने का मौका भी नहीं मिलता है और इस साप का सिकार बन जाता है वैसे इस साप के बारे में जानकर आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूब देएगा